बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम बनाएंगे Cheesy Tikka Pasta। तो देखते हैं कि इसको कैसे बनाते हैं। सबसे पहले एक कप मैंने बोनलेस चिकन लिया है। अब इसके अंदर टू टेबलस्पून टिक्का मसाला डाल देंगे, फिर हाफ टी स्पून नमक, वन फोर टेबल स्पून लाल मिर्च, टू टेबल स्पून विनीगर। अब इन तमाम मसाला जात को चिकन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तमाम चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं, तो अब हम चिकन को फ्राई कर लेंगे। चिकन को फ्राई करने के लिए सबसे पहले हम पैन में फाइव टेबल स्पून ऑयल लेंगे और फिर इसके अंदर चिकन को डाल देंगे और आपने इसको मीडियम फ्लेम पे एटलीस्ट एट मिनट तक फ्राई करना है। आठ से दस मिनट के बाद चिकन फ्राई हो गया है, तो अब हम इसको निकाल लेंगे। अब इसी कढ़ाई में जिसमें हमने चिकन बनाया था, इसमें थ्री टेबल स्पून और ऑयल डाल देंगे और फिर इसके अंदर थ्री टेबल स्पून चॉप लहसुन डाल देंगे और एक मिनट तक मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करेंगे। एक मिनट के बाद अब हम इसके अंदर एक मीडियम साइज़ की चॉप प्याज डाल देंगे और टेन सेकेंड्स तक इसको फ्राई करेंगे लहसुन के साथ। इसके बाद इसके अंदर एक मीडियम साइज़ की शिमला मिर्च डाल देंगे, इसको भी इसके साथ मिक्स कर देंगे। आधा कप गाजर डाल देंगे और इन तमाम चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके दस मिनट तक लो फ्लेम पे फ्राई होने देंगे। दस मिनट हो गए हैं, तो अब हम इसके अंदर मसाले डाल देंगे। सबसे पहले टू टेबलस्पून टिक्का मसाला डाल देंगे, फिर हाफ टेबल स्पून दादर मिर्चें डाल देंगे, फिर वन टेबल स्पून ग्रैंड धनिया डाल देंगे, फिर हाफ टेबल स्पून ग्रैंड ज़ीरा डाल देंगे, फिर हाफ टी स्पून काली मिर्च डाल देंगे, फिर वन टेबल स्पून नमक डाल देंगे और आखिर में वन फोर टी स्पून लाल मिर्च डाल देंगे और इन तमाम मसाला जात को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसके अंदर चिकन डाल देंगे जो हमने पहले फ्राई किया था और फिर चिकन को वेजीज में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम सॉसेस डालेंगे। सॉसेस पे पहले टू टेबल स्पून सिरका डाल देंगे, फिर टू टेबल स्पून चिली सॉस डाल देंगे और आखिर में टू टेबल स्पून सोया सॉस डाल देंगे और फिर इन तमाम सॉसेस को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर फोर टेबल स्पून केचप डाल देंगे और केचप को भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप केचप की जगह टोमेटो प्यूरी भी डाल सकते हैं। अब दो मिनट तक मीडियम फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे। दो मिनट के बाद अब हम इसके अंदर दो चीज़ स्लाइसेस डाल देंगे।
और फिर हाफ कप मोज़रेला चीज़ डाल देंगे। अब चीज़ को अच्छे से मिक्सचर में मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर एक पैकेट बॉयल पास्ता डाल देंगे। पास्ता मैंने पहले ही बॉयल कर लिया था और अब हम इसको लो फ्लेम पे दो मिनट तक कुक करेंगे ताकि जो पास्ता है वो मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाए। और अगर हम फ्लेम को मीडियम रखेंगे तो ये जल सकता है। तमाम चीज़ें मिक्स हो गई हैं तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको डिश आउट कर लेंगे। तो तैयार है मज़ेदार सा Cheesy Tikka Pasta। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।